हेलो एवरीवन, Chataka Rasoi में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ रति। आज मैं आपके लिए Chataka Rasoi में लेकर आई हूँ नाश्ते की एकदम नई तरीके की रेसिपी जो कि बहुत ही खस्ता और बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो इसके लिए यहाँ सबसे पहले हम लेंगे एक बोल में थोड़े से कॉर्न। ये उबले हुए कॉर्न हैं जिन्हें स्वीट कॉर्न कहते हैं, और इसमें यहाँ हमने ऐड किया है एक नॉर्मल साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा ऑरिगेनो और थोड़ी सी काली मिर्ची। और अब हम इसमें डालेंगे चीज़। आप कोई भी चीज़ यूज़ कर लीजिए, मोज़रेला या कोई भी चीज़। तो अब चीज़ डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी मेयोनीज़ और अब हम इसे करेंगे मिक्स। मिक्स करना है आपको बिल्कुल अच्छे से इन सभी चीज़ों को। और ये देखिए हमारी फिलिंग बस बिल्कुल तैयार है। अब हम फिलिंग को तब तक के लिए साइड में रख देते हैं और अब हम आगे की तैयारी करते हैं। ये देखिए यहाँ मैंने लिए हैं ब्रेड, और ब्रेड को हम किसी भी कटर, ग्लास या कटोरी की हेल्प से इस तरह से राउंड शेप में कट कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से कटिंग हो गई ब्रेड की। और अब ये ब्रेड तैयार हैं। अब हम बनाएंगे एक घोल जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ मैंने लिया है एक चम्मच मैदा। मैदा में हमने लगभग तीन चम्मच पानी ऐड किया है। एक चम्मच मैदा में तीन चम्मच पानी ऐड करके एक गाढ़ा सा मैदा का घोल बनाया है हमने। ये देखिए मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से आपको ये मैदा का घोल तैयार करना है। अभी हम इसे भी साइड में रख देते हैं और अब हम लेंगे सबसे पहले ये ब्रेड और इस पर स्प्रेड करेंगे थोड़ी सी टोमेटो केचप। केचप डालने के बाद अब हमारी जो फिलिंग है हमने अभी तैयार की थी वो फिलिंग हम इस पर डाल देंगे। फिलिंग आप ना थोड़ी थोड़ी स्टफ़ कीजिएगा, क्योंकि अगर ज़्यादा कर देंगे तो जब हम इसे कवर करेंगे तो ये खुल जाएगा। तो ये देखिए ये जो हमने अभी मैदा का घोल तैयार किया था ना, ये हमें इतना पोर्शन साइड से छोड़ देना है। फिलिंग करने के टाइम हमें ध्यान रखना है कि इतना पोर्शन हमें छोड़ना है। और उस पर हमने वो जो मैदा वाला घोल है वो बहुत अच्छे से लगा दिया और दूसरा ब्रेड का पीस इसके ऊपर रख के इसे कर दिया है कवर्ड। और कवर्ड करने के बाद आप इसे बहुत अच्छे से अपने हाथ से प्रेस करके बिल्कुल बंद कर दीजिए। ये मैदा का घोल जो हमने इसमें लगाया है ये इसीलिए लगाया है क्योंकि उसकी हेल्प से ये जो हमारे साइड्स हैं, ये एजेस हैं, ये जो ये बिल्कुल अच्छे से कवर हो जाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल तैयार है हमारी ब्रेड और लग रही है ना एकदम इडली जैसी, पर ये इडली नहीं है फ्रेंड्स। तो अब ये तैयार है और अब आप इन्हें ऑयल में फ्राई कर लीजिए। आपको एकदम डीप फ्राई भी नहीं करना है, थोड़े से ऑयल में भी आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं।
अब हमने इन्हें गरम तेल में डाल दिया है और अब ये बस सिक रही हैं। आपको ध्यान रखना है इन्हें बनाते टाइम, जब भी आप इसे मैदा का वो जो घोल लगा के कवर करेंगे तो आप बिल्कुल अच्छे से हाथ से इसे प्रेस कर दीजिएगा सभी जगह से। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ये सिकने के बाद, कितना अच्छा कलर लग रहा है, एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं ये। आप दोनों साइड से इन्हें पलट कर सेक लीजिए और बहुत ही बढ़िया बनते हैं ये, क्योंकि इसके अंदर जो हमने चीज़ डाला है वो भी मेल्ट हो चुका होगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसमें। तो ये जो रेसिपी है ना, ये बच्चों को तो पसंद आती ही है, साथ में बड़ों को भी इतनी पसंद आती है कि अगर आपने अपने घर पर एक बार नाश्ते में इसे बना लिया तो आपके घर पर रोज़-रोज़ इसी नाश्ते की डिमांड की जाएगी। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। हाँ, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, और मेरे वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, चलिए मैं आपको अब इसकी अंदर से फिलिंग दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये फ्रेंड्स, आप विश्वास मानिए अगर एक बार आपने ट्राई किया तो आप बार-बार इसे बनाएंगे। ये देखिए अंदर हमारा कॉर्न, अनियन, चीज़ सब कुछ अच्छे से कुक हो चुका है और बहुत ही बढ़िया बने हैं ये। तो ऐसी ही नई-नई रेसिपीज़ के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ और सब्सक्राइब माय चैनल।